नमस्कार दोस्तो स्वागते आपका मेडिकल गुरू डुक्टानल पर आज हम कोलीरीड टाबलेट के बारे में पूरुजान कर लेने वाले हैं कोलीरीड टाबलेट का मुक्यत प्योग इरिटेबल बाउल सिंड्रोम की समस्चा दूर करनी क्लिक के आ जाता है आईए इस टाबलेट के बारे में पूर्चतार से जानते हैं यह टाबलेट कौशे काम करती है? कहां इस्तिमाल होती है? इस टाबलेट के क्या बेनिफिट से? क्या साइड़ पेक से? इस टाब्लेट से जुड़े सभी सावलो के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो को आकरतक दरूर देखी जाएडस कैडिला कंपनी की 10 टाब्लेट की यह स्टिप आपको 169 रुपे में डॉक्टर के परची पर किसी भी मेडिकल स्टोर्स प्यासा निसी मिल जाएगी बात करते हैं इस टाब्लेट में मुझूद कंटेंड के बारे में कुलिरीड टाब्लेट में ओटोलीनियम ब्रोमाइड 40 mg यह कंटेंड समस्ट है इसमें मुझूद ओटिलीनियम ब्रोमाइड यह पाचें तंतर की चिकनी मास पिशो पर यह गहन अंटिस्फास्मोटिक प्रभाव डालता है यह पेट दर्द, मरोड, बलोटिंग जैसी इरिटेबल बावल सिंड्रूम के लक्षनों से राह देने में मदद करता है बात करते हैं इस टाबेट के उज़िसकी डॉक्टर शेकिन की समस्षा में इस्तमाल करते हैं इसका उप्योग irritable bowel syndrome की समस्चा दूर करने के लिए क्या आ जाता है। यह यक आम विकार है जो की हमारी बड़ी आत को प्रवाविद करता है। इस बिमारी में आम तोर पर आपको पेट में एंठन, पेट में दर्द, सुजन, ग्यास, दस्त और कब्र हो सकते ही। इस समस्चा को दूर करने के लिए डॉक्टर इस टाबलेट के इस इस्तमाल करते ही। बात करते है इस टाबलेट शे वने वाले एट पकी। यदि आपको इस टाबलेट में मौजूद कंटेंड शे आलरजे, तो आपको साइड़ पकी हो सकते ही। येदी बताएगाई साइड़ पेक्स महसुस हो तो तुरों डक्टर से संपर करें इस टाबलेट शे आपको उल्टी, शीर दर्द, पेट में दर्दोना, चक्कर आना और मिटली आना यह साइड़ पेक हो सकते हैं बात करते हैं यह टाबलेट लेने से पहले हमें क्या क्या सावधनिया लेनी चाहिए दोस्तो यह टाबलेट लेने के 2 गंटे तक अपचन या फिर इन्डाजेशन के लिए कोई भी उपचार ना ले साथ यह आपको इस टाबलेट पी मवजूद कंटेंश आलरजी है या फिर कोई साइड़ पेक्स मोस्तोस होते है तो इस टाबलेट के इस्तमाल ना करें यह टाबलेट लेने से पहले या फिर बाद में आलकोल का प्रयक ना करें और साथ ही यह टाबलेट लेने के बाद ड्राइविंग ना करें बात करते हैं इस टाबलेट के डोस के बारे में आप अपनी समस्या और रेज बता कर इस टाबलेट का डोस आप अपनी डॉक्टर या फिर फार्मासिस से पूत ले याद रखे दोस्तो हर रोगी और उनका मामला अलोग हो सकता है इसलिए रोगी किस्तिती, रोगी के आयो और अन्यकारनों के आधार पर इस टाबलेट का डोस अलोग हो सकता है इसलिए इस टाबलेट के इस्तमाल डॉक्टर के सला के अनुसार करी अडल पेकती एक टाबलेट दिन में एक बार खाली पेट ले सकती है या फिर आपने डॉक्टर के इसला के अनुसार भी इस टाबिल्ट के इस्तिमाल कर सकते ही दोस्तों इदिया आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए और मेडिकल गुरु चैनल को सब्सक्राइब करिए हो साती बेलाकन दाबरिजिये ताके आपको आगे आने वाले वीडियो की नूटिपिकेशन मिलती रहे यह है उड़े देखने के लिए धन्यवाद